नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, राजस्थान की कला और संस्कृति और इतिहास की जो यहाँ पर क्लासेज चलाई जा रही है, तो उसके संदर्भ में क्लास नंबर 35 आपके लिए लेकर आया हूँ। देखिए, बीच में दो दिन की छुट्टियाँ रखी गई थी। दो दिन तक ना ही तो एप्लीकेशन पर कोई टेस्ट अपलोड किया गया था और ना ही यूट्यूब पर कोई क्लास रखी गई थी। दीपावली की छुट्टियाँ थी, मैंने इन्फॉर्म भी आपको टेलीग्राम पर कर दिया था। जो टेलीग्राम बना हुआ है study with PN Lodha के नाम से, वहाँ पर मैंने सूचना डाल दी थी। साथियों देखिए, क्लास नंबर जो चौंतीस हमने पढ़ी थी राजस्थान की प्रमुख बोलियाँ, ठीक है, बोलियों का जो टॉपिक है आपके वैसे तो अलग सेक्शन में दे रखा है, लेकिन उसको भी कला संस्कृति के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है, इस वजह से मैंने उसको ऐड कर दिया था। तो क्लास नंबर चौंतीस थी वो। अब यहाँ पर आपके बहुत ही कम टॉपिक बच रहे हैं साथियों कला संस्कृति के। यहाँ पर आपका जो टॉपिक है वो कौन वो कौन सा है आज का, राजस्थान की चित्रकलाएं, और क्लास नंबर आज की कौन सी है, थर्टी फाइव है। ये जो क्लास है लेवल एक के लिए भी और लेवल दो के लिए भी समान रूप से उपयोगी रहेगी। रीट मेंस एग्जाम जो चार पाँच फरवरी को आपके होने वाला है 2023 में। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। देखिए, टॉपिक हमारा क्या है, राजस्थान की चित्रकलाएं, और राजस्थान की जो चित्रकलाएं हैं इसका पार्ट वन है। इसका एक और पार्ट रहेगा, मतलब राजस्थान की चित्रकलाएं पार्ट टू क्लास नंबर जो थर्टी सिक्स आपके कल आएगी। तो साथियों उसमें आपके ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। चित्रकलाएं पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा इसके बारे में बात करेंगे साथियों। जैसा कि सभी को पता होगा कि भाई नाम से ही चित्रकला का सीधा सा मतलब क्या है कि जो राजस्थान में पुराने समय में और वर्तमान के समय में जितनी भी प्रसिद्ध चित्रकलाएं हैं वो आपसे पूछी जा सकती है एग्जाम में। तो किस प्रकार से प्रश्न आपके बन सकता है, एक एक चीज को हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे राजस्थान में चित्रकला के प्राचीन प्राचीनतम प्रमाणों के बारे में कि भाई राजस्थान में चित्रकला के प्राचीनतम प्रमाण कहाँ कहाँ पर मिले हैं। तो याद रखिएगा साथियों, जैसे अगर हम बात करें तो आलनिया नामक एक स्थान है जो कोटा जिले में पड़ता है। मुकुंदरा नामक स्थान है, ये भी कोटा में पड़ता है। बैराट कहाँ, बैराट सभ्यता भी हमने पढ़ी थी, ये कहाँ पड़ती है, जयपुर में। दर दर भी एक स्थान है साथियों जहाँ जो पड़ता है आपके भरतपुर में। नमाणा बूंदी में, गरदड़ा बूंदी में और सिसोन बूंदी में। ये मुख्य रूप से वो सात जगह हैं जहाँ पर चित्रकला के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं। यहाँ पर मतलब प्राचीन समय से ही यहाँ पर चित्रकला की जाती थी साथियों। इसके वर्तमान में भी साक्ष्य मौजूद है। कहाँ का, आलनिया कोटा में, बैराट जयपुर में, नमाणा बूंदी में, सिसोन बूंदी में, गरदड़ा बूंदी में, दर भरतपुर में और मुकुंदरा कोटा में। उन स्थानों का नाम है जहाँ पर हमें प्राचीन जो प्राचीन समय है उस समय के जो चित्र बनाए बनाए हुए हैं साथियों, तो वो चित्र हमें इन जगहों पर वर्तमान में मिले हैं। आगे हम बात करेंगे, देखिएगा नोट करके लिख रखा है मैंने, सर्वप्रथम बर्ड राइडर रॉक पेंटिंग मिली है गरदड़ा बूंदी में।
सर्वाधिक bird rock painting Berar Jaipur में है और प्राचीनतम अलंकृत जो गुफा है साथियों ये बांका गांव भीलवाड़ा में है। प्राचीनतम अलंकृत, अलंकृत किससे हो रही है? चित्रों से हो रही है भाई। तो प्राचीनतम अलंकृत गुफा तो मिली है बांका गांव भीलवाड़ा में। सर्वाधिक बर्ड रॉक पेंटिंग की बात करें तो बेरार जयपुर है और सर्वप्रथम बर्ड राइडर रॉक पेंटिंग की बात करें तो गरदरा नामक जो स्थान है बूंदी जिले में यहाँ पर मिला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे राजस्थान के प्रमुख संग्रहालयों के बारे में। देखो ये जो पोथीखाना संग्रहालय है पहले नंबर पे, इस क्वेश्चन को कई बार पूछ लिया गया है साथियों, एग्जाम में कई बार इस क्वेश्चन को पूछ लिया गया है। और प्रश्न कैसे बनता है कि राजस्थान में पोथीखाना संग्रहालय कहाँ पर स्थित है, तो उत्तर क्या रहेगा? जयपुर में। इन चारों में से ही सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट संग्रहालयों में ये पोथीखाना वाला ही है। पोथीखाना को विशेष तौर पे याद रख लेना कि भाई राजस्थान में पोथीखाना संग्रहालय कहाँ पर स्थित है, जयपुर में स्थित है। इसी प्रकार सरस्वती भंडार है उदयपुर में, पुस्तक प्रकाश है जोधपुर में और जिनभद्र सूरी भंडार है आपके जैसलमेर जिले में। देखिए ये चार प्रमुख संग्रहालय हैं राजस्थान के, कौन कौन से? पोथीखाना संग्रहालय, सरस्वती भंडार, पुस्तक प्रकाश और जिनभद्र सूरी भंडार। इन चारों संग्रहालयों के स्थान भी यहाँ पर दे रखे हैं कि भाई सबसे जो इम्पोर्टेंट है इन चारों में से वो कौन सा है? पोथीखाना संग्रहालय। कहाँ पर स्थित है मित्रों? ये राजस्थान के जयपुर में ये स्थित है। सरस्वती जी का जो भंडार है, आप कैसे याद रखोगे? सरस्वती जी का जो भंडार है ये राजस्थान के उदयपुर जिले में है। पुस्तक प्रकाश कहाँ हुई थी? जोधपुर में। और जिनभद्र सूरी भंडार कहाँ पर मिला है? जैसलमेर में। जबकि पोथीखाना संग्रहालय हमने कहाँ पर देखा था? जयपुर में देखा था। तो इनको विशेष तौर पे इन चारों में से ये जो पोथीखाना संग्रहालय है ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट है साथियों ये, ठीक है ना, इसको विशेष तौर पे याद रख लेना। इसके बाद में हम बात करेंगे चित्रकला से संबंधित राजस्थान के प्रमुख चित्रकारों के बारे में। तो देखिएगा साथियों, सबसे पहले हम बात करेंगे भीलों का चितेरा। किसके बारे में? भीलों के चितेरा के बारे में बात करेंगे, जो है गोवर्धन लाल। कहाँ के है ये? राजसमंद के। कहाँ के है साथियों ये? राजसमंद के। देखो भीलों का चितो चितेरा इनको क्यों कहा जाता है? भाई चितेरा का मतलब क्या होता है, समझना बात को। चितेरा का मतलब होता है जो आदमी चित्र बनाने का काम करता है, किसी विशेष विशेष टॉपिक से संबंधित उसका चित्र होता है। जैसे भीलों के ऊपर जो चित्र बनाने का काम करता है वो क्या कहलाएगा? भीलों का चितेरा। और भीलों का चितेरा किसे कहा जाता है? गोवर्धन लाल को कहा जाता है, जो कहाँ के रहने वाले हैं? राजसमंद जिले के रहने वाले हैं साथियों। भीलों का चितेरा मतलब इनके जो चित्र होते हैं उसमें अधिकतर कौन से चित्र होते हैं इनके? तो भाई भीलों से संबंधित इनके चित्र होते हैं, इसी वजह से ये प्रसिद्ध है राजस्थान में भीलों का चितेरा के नाम से। कौन है? एग्जाम में प्रश्न कैसे बनेगा कि भीलों का चितेरा किसको कहा जाता है, तो आंसर क्या रहेगा? गोवर्धन लाल को ही भीलों का चितेरा कहा जाता है। भैंसों का चितेरा कहा जाता है साथियों परमानंद चोयल को, जो राजस्थान में कहाँ के निवासी? कोटा के निवासी हैं।
नीड़ का चितेरा कहा जाता है सौभाग्यमल गहलोत को, जो राजस्थान में जयपुर के निवासी है। श्वानों का चितेरा जगमोहन माथोड़िया को कहा जाता है, जबकि अगर हम बात करें राजस्थान के प्रथम चित्रकार की तो श्रृंगधर है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। देखो कैसे याद रखोगे, देखो भीलों का चितेरा, भीलों का चितेरा कौन है? गोवर्धन लाल। देखो एक पर्वत था गोवर्धन पर्वत, नाम तो सुना होगा आप सभी ने। पर्वत कौन सा था? गोवर्धन पर्वत था, जिसको श्री कृष्ण ने अपनी उंगली पे उठाया उठाया था साथियों। तो मतलब उस पर्वत पर कौन रहते थे? भील रहते थे। आपको कैसे याद रखना है, उस पर्वत पे कौन रहते थे? भील रहते थे। कौन से पर्वत पर? गोवर्धन पर्वत पर। और इसी वजह से इसको क्या कहा गया? भीलों का चित्रा किसको? गोवर्धन लाल को। ऐसे याद रख लेना है। भैंसों का चितेरा की अगर हम बात करें तो भैंसों का चितेरा, भैंसों से संबंधित जो चित्र बनाएगा उसको क्या कहा जाएगा? भैंसों का चितेरा। और राजस्थान में भैंसों का चितेरा के नाम से कौन प्रसिद्ध है? परमानंद चोयल भैंसों के चितेरे के नाम से प्रसिद्ध है। नीड़ का चितेरा, नीड़ समझते हो ना, जो घोंसला होता है, नीड़ का मतलब क्या होता है? जो घोंसला होता है ना, चिड़िया वगैरह जो घोंसला बनाती है साथियों, तो वो नीड़। उस प्रकार नीड़ का जो चित्र है वो कौन बनाएगा? सौभाग्यमल गहलोत। कौन? सौभाग्यमल गहलोत है नीड़ का चितेरा। जबकि श्वानों का चितेरा किसे कहा गया है? जगमोहन माथोड़िया को श्वानों का चितेरा कहा गया है। बात करें हम आगे तो राजस्थान का प्रथम चित्रकार भी आपसे पूछा जा सकता है कि भाई राजस्थान का प्रथम चित्रकार कौन है? तो श्रृंगधर राजस्थान का प्रथम चित्रकार है साथियों। नाम क्या है? श्रृंगधर नाम है ये किसका? राजस्थान के प्रथम चित्रकार का। आगे बात करें साथियों, देखिए अब बात करेंगे राजस्थान चित्रकला की शैलियों के बारे में, जो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। इन शैलियों को स्कूल भी कहा जाता है भाई। क्या कहा जाता है? शैलियों को स्कूल भी कहा जाता है। और राजस्थान में चार शैलियाँ या चार स्कूल चलते हैं। कौन कौन से? Mewar school, Marwar school, Dhundhar school और हाड़ौती स्कूल। आप इसको मेवाड़ शैली भी कह सकते हो, इसको मारवाड़ शैली कह सकते हो, इसको ढूंढाड़ शैली कह सकते हो और इसको हाड़ौती शैली कह सकते हो। मतलब शैली कह दो या स्कूल कह दो, बात एक ही है, अलग अलग नहीं है। इनको शैली के नाम से भी जाना जाता है और स्कूल के नाम से भी। तो पहला प्रश्न बना कि भाई राजस्थान में जो चित्रकला की शैलियां हैं वो कितनी है मुख्य रूप से? तो राजस्थान में मुख्य रूप से कितनी चित्र शैलियां हैं साथियों? चार, मेवाड़, मारवाड़, ढूंढाड़ और हाड़ौती। अब इनके अंतर्गत और भी चीजें आती है, जैसे मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत बहुत सारी शैलियाँ चलती है, मारवाड़ के अंतर्गत भी चलेगी, ढूंढाड़ के अंतर्गत भी चलेगी और हाड़ौती के अंतर्गत भी चलेगी। यहाँ से प्रश्न बनने के सबसे ज़्यादा चांसेज है आपके, क्योंकि इन शैलियों की अपनी अपनी विशेषता है। इन शैलियों में अपने अपनी कुछ ए, मतलब यूँ मान सकते हो कि कुछ विशेष चीज़ें हैं खुद की, तो इनकी जो वो विशेषताएं हैं साथियों वो आपसे पूछी जा सकती है। और जिस शैली में जो प्रसिद्ध कार्य है वो भी आपसे पूछा जा सकता है। तो एक एक शैली को पढ़ेंगे। पहले हम मेवाड़ शैली शैली या मेवाड़ स्कूल को, मारवाड़ स्कूल को, ढूंढाड़ स्कूल को और फिर हाड़ौती स्कूल को भी पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करेंगे हम मेवाड़ स्कूल के बारे में। साथियों मेवाड़ स्कूल की अगर हम बात करें, या मेवाड़ स्कूल की जगह आप मेवाड़ शैली भी लिख सकते हो, ठीक है ना। मेवाड़ शैली के अंतर्गत उदयपुर शैली आती है, चावंड शैली आती है, नाथद्वारा शैली आती है और देवगढ़ शैली आती है। मुख्य रूप से देखो टोटल स्कूलों की संख्या कितनी है चित्रकला में, चार है, जिसमें हम सबसे पहले कौन सा स्कूल देख रहे हैं, मेवाड़ स्कूल। और इसके अंतर्गत जो उपशैलियां इसकी है साथियों, तो उदयपुर शैली, चावंड शैली, नाथद्वारा शैली और देवगढ़ शैली। देखो नाथद्वारा राजसमंद में है, चावंड आपके उदयपुर में पड़ता है, उदयपुर तो खैर वही है ये, और देवगढ़ शैली, ये चारों ही चीज़ें मेवाड़, जो हमने मेवाड़ के बारे में पढ़ा था साथियों, तो ये सारी चीज़ें मेवाड़ के अंतर्गत आ जाती है। इसी वजह से इनको क्या, किसके अंतर्गत रखा जाएगा, मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत रखा जाएगा। तो प्रश्न पूछ ले कि चावंड शैली को किसके अंतर्गत रखते हैं, नाथद्वारा शैली को किसके अंतर्गत रखते हैं, देवगढ़ शैली को किसके अंतर्गत रखते हैं, तो आंसर क्या रहेगा, मेवाड़ शैली या मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत इनको रखते हैं। और उदयपुर शैली भी किसके अंतर्गत रहेगी, मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत रहेगी। तो चलिए मेवाड़, देखो इन सभी शैलियों को पढ़ेंगे, लेकिन हम पहले मेवाड़ स्कूल या मेवाड़ शैली को देख लेते हैं। तो देखो मेवाड़ स्कूल या मेवाड़ शैली की बात करें तो ये राजस्थान की सबसे प्राचीन शैली है भाई। राजस्थान की सबसे प्राचीन शैली कौन सी है, मेवाड़ शैली। याद रखिएगा जो चार शैलियां या चार स्कूल हमने पढ़े हैं, मेवाड़, मारवाड़, ढूंढाड़ और हाड़ौती, इनमें से सबसे प्राचीन की बात करें तो सबसे प्राचीन कौन सी है, मेवाड़ शैली या मेवाड़ स्कूल राजस्थान की सबसे प्राचीन शैली है। इसको साथियों किसको, मेवाड़ स्कूल को या मेवाड़ शैली को राजस्थान चित्र शैली की जन्मदाता भी कहा जाता है। मतलब जितनी भी शैलियां हुई है वो सभी किससे उत्पत्ति हुई है, उसकी मेवाड़ स्कूल से हुई है, मतलब इसके बाद में हुई है, आप यूं कह सकते हो। तो राजस्थान चित्र शैली की जन्मदाता किस शैली को कहा जाएगा, मेवाड़ शैली को कहा जाएगा। साथियों मेवाड़ शैली में सर्वाधिक विषयों पर चित्रण है, अनेक विषयों पर यहाँ पर चित्रण किया गया है। और मेवाड़ स्कूल या मेवाड़ शैली में जो मुख्य रूप से जो इनका प्रमुख विषय है वो कौन सा है, कृष्ण की भक्ति पर। तो जो अधिकतम जो चित्र बनाए गए हैं वो किसकी भक्ति पर आधारित बनाए गए हैं, श्री कृष्ण की भक्ति पर अधिकतम इनके चित्र हैं। मेवाड़ स्कूल में क्या क्या देखा, प्रश्न क्या क्या बन सकता है। पहला प्रश्न बना, राजस्थान की सबसे प्राचीन शैली कौन सी है, तो मेवाड़ शैली। राजस्थान चित्र शैली की जन्मदाता किसको कहा जाता है, मेवाड़ शैली को। राजस्थान में कौन सी शैली में सर्वाधिक विषयों पर चित्रण है, तो आंसर रहेगा मेवाड़ शैली में। मेवाड़ शैली का प्रमुख विषय क्या है, तो कृष्ण भक्ति मेवाड़ शैली का प्रमुख विषय है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे हम बात करेंगे, लेकिन आप सभी को बता दूं कि ये जितनी भी चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ रहे हो, study with P N Lodha application पर सारी चीज़ें पीडीएफ के रूप में उपलब्ध है और लगभग 25 टेस्ट आपके कला संस्कृति के वहाँ पर अपलोड किए जा चुके हैं। भूगोल के 20 टेस्ट कला जो आपकी हिंदी ग्रंथ अकादमी और एनसीईआरटी की किताबें हैं उससे अपलोड किए जा चुके हैं। दो लेवल एक के मैराथन टेस्ट और लेवल दो के साथियों एक मैराथन टेस्ट अपलोड कर दिया गया है। और एक और मैराथन टेस्ट मैंने पहले भी आपको बता दिया था कि भाई कंप्लीट लगभग है, लेकिन दीपावली की छुट्टियों की वजह से साथियों वो मैंने अपलोड नहीं किया है। तो अब लगभग भी मान लीजिए दीपावली आपके लगभग निकल ही चुकी है, तो अब वो टेस्ट भी आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा दोनों लेवल के लिए, लेवल एक के लिए भी और लेवल दो के लिए भी। तो आप डाउनलोड जरूर करिएगा ऐप को। और साथियों ये सारी चीज़ें आपको टोटल जो टेस्ट सीरीज है दोनों लेवल की, ये एक सौ उनचास रुपये में study with PN Lodha application पर उपलब्ध है, मात्र एक सौ उनचास रुपये इसकी फीस है। देखो वहाँ पर लेवल एक के लिए भी ये उपलब्ध है, लेवल दो ऑल सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज है मात्र एक सौ उनचास में। तो ऐप का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में भी दे दिया है और ऐप आप प्ले स्टोर पे जाकर STUDY WITH PN LODHA के नाम से सर्च करोगे तो ऐप आपको मिल जाएगा। पाँच हज़ार से अधिक लोगों ने लगभग एक महीने में ऐप को डाउनलोड कर लिया है। तो अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है या डाउनलोड कर लिया है लेकिन कोर्स नहीं ले रखा है एक सौ उनचास की टेस्ट सीरीज का, तो कोर्स जरूर लीजिएगा साथियों। देखिएगा बात करेंगे आगे चित्रकला के बारे में, तो श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी साथियों ये राजस्थान का सबसे प्राचीनतम चित्रित ग्रंथ है और इसके चित्रकार का नाम है कमल चंद। कौन है? कमल चंद। जो श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक चित्रित ग्रंथ है, इसके चित्रकार चित्रकार है कमल चंद, जिसने कमल चंद के द्वारा ये जो ग्रंथ है साथियों कब लिखा गया था? 1260 ईस्वी में। कहाँ के रहने वाले थे ये? आहड़ उदयपुर के रहने वाले थे। और नोट करके एक और चीज लिखी है, सुपा सुपासनाह चरित्रम। साथियों इस ग्रंथ को हीरानंद ने लिखा था 1423 ईस्वी में और ये भी थे दिलवाड़ा उदयपुर के रहने वाले। तो ये दोनों चीजें विशेष तौर पे याद रखना है, एक तो श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी और एक सुपासनाह चरित्रम, दोनों ही ग्रंथों के नाम है। पहला जो प्रश्न आपके बनता है यहाँ से, तो पह, पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा सकता है कि राजस्थान का सबसे प्राचीनतम चित्रित ग्रंथ कौन सा है? आंसर रहेगा श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, यहाँ से आपसे प्रश्न डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि राजस्थान का सबसे प्राचीनतम चित्रित ग्रंथ कौन सा है? आंसर रहेगा श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, जिसके चित्रकार है कमल चंद। कब चित्रित किया था? 1260 ईस्वी में। कहाँ के रहने वाले? आहड़ उदयपुर के। दूसरा है सुपासनाह चरित्रम, 1423 ईस्वी में चित्रित किया था, किसने? हीरानंद ने। कहा? दिलवाड़ा उदयपुर में। साथियों चलिए आगे हम बात करेंगे। सबसे पहले देखो मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत हमने चार उपशैलियां इसकी देखी थी, अब उन सारी उपशैलियों को देख लेते हैं। तो देखो सबसे पहले उदयपुर शैली के बारे में बात करेंगे। तो देखिएगा ऊपर हमने चार स्कूल देखे थे, Mewar school, Marwar school, Dhundhar school और हाड़ौती स्कूल। मेवाड़ स्कूल के बारे में पढ़ रहे हैं और इसके अंतर्गत जो उपशैलियां आती है उसमें हमने सबसे पहले कौन सी उपशैली देखी थी? उदयपुर शैली। तो साथियों उदयपुर शैली को देखेंगे, इसके बाद में इसकी जो मेवाड़ स्कूल की अन्य शैलियां हैं उनको भी देखेंगे और इस प्रकार एक एक स्कूल को हम पढ़ते जाएंगे। तो उदयपुर शैली की अगर हम बात करें तो साथियों इसका स्वतंत्र विकास राणा कुंभा के समय हुआ था। राणा कुंभा ये वही है जिन्होंने साथियों विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। किसका निर्माण करवाया था? विजय स्तंभ का इन्होंने निर्माण करवाया था, ये वही राणा कुंभा है।
जिन्होंने कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण भी करवाया था। तो साथियों, उनके समय में ही इस उदयपुर शैली का स्वतंत्र विकास हुआ था। जबकि इसके स्वर्ण काल की बात करें, महाराणा जगत सिंह प्रथम के समय उदयपुर शैली का स्वर्णकाल माना जाता है। स्वर्णकाल क्या होता है? तो देखो, स्वर्णकाल का सीधा सा मतलब है, जैसे आपने साइकोलॉजी पढ़ी होगी तो गोल्डन एज, गोल्डन एज शब्द आपने जरूर सुना होगा साथियों। जीवन का स्वर्णकाल किसको कहा गया था? किशोरावस्था को। सबसे यूं मान सकते हो जीवन में सोने का जो समय होता है, सोने नींद लेने की बात नहीं कर रहा हूँ, स्वर्ण काल की बात की जा रही है। तो साथियों उसको किशोरावस्था कहा गया। अब देखो और भी सारी चीज़ें होती है बहुत सारी। अपने जीवन में कई बार क्या होता है, हम कुछ ऐसे समय से गुजर रहे होते हैं जो हर चीज़ हमारे लिए पॉजिटिव होती है, जहाँ पर हम कदम रखते हैं वो जगह हमारी हो जाती है। कदम रखते हैं मतलब जहाँ हम जाते हैं, एक तरह से यूँ मान सकते हो अपना वर्चस्व स्थापित करना। तो स्वर्णकाल वो होता है, सबका अपना अपना जीवन का स्वर्णकाल भी चलता है, दुख का समय भी चलता है। और इस उदयपुर शैली का जो स्वर्णकाल चला था वो किस, किसके समय चला था? महाराणा जगत सिंह प्रथम के समय। जैसे अभी वर्तमान में आपने नाम सुना होगा विराट कोहली का। साथियों विराट कोहली क्रिकेटर का नाम है, आप सभी जानते होंगे, लगभग लगभग सभी जानते हो, नाम से ही आप इनको जानते होंगे। इनके जीवन में पहले बहुत शानदार इन्होंने क्रिकेट खेला, बीच में दो तीन साल बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस रहे, लेकिन वापस अपनी लय में ही आ चुके, तो वापस इनका स्वर्णकाल चल गया। समझ रहे हो ना बात को, एक समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं आपको। तो उसी प्रकार उदयपुर शैली का भी स्वर्णकाल चला था, अच्छा खासा विकास हुआ था, बहुत ही अपनी चरम सीमा पर इसका विकास था महाराणा जगत सिंह प्रथम के समय। साथियों महाराणा जगत सिंह प्रथम ने चित्रकारों को राजकीय संरक्षण दिया था। और साथियों आपको ये भी याद रहे, याद रखना है, चित्त चितेरों की ओवेरी भी इन्होंने बनवाई थी। किन्होंने? महाराणा जगत सिंह प्रथम ने। कहाँ पर? उदयपुर में। देखो चित तो देखो चित्रों की ओवेरी क्या है? तस्वीरों का कारखाना। तस्वीरों का कारखाना लिखा था, टाइपिंग मिस्टेक हुई है। तस्वीरों का एक कारखाना है जिसको कहा जाता है चितेरों की ओवेरी। कहाँ पर ये स्थित है? उदयपुर में। और इसका निर्माण किसने करवाया? महाराणा जगत सिंह प्रथम ने। और इन्होंने चित्रकारों को राजकीय संरक्षण भी दिया था। आगे हम उदयपुर शैली की बात करें तो साथियों उदयपुर शैली में जो नायिका का चित्रण किया गया है वो विप्रलब्धा के रूप में किया गया है। देखो समझ रहे हो ना बात को, उदयपुर शैली हम पढ़ रहे हैं तो उदयपुर शैली में जो चित्र बनाए जाते थे उसमें जो नायिका का चित्रण होता था, मतलब जो नायिका जो राजकुमारी होती थी या नायक नायिका जाते हो ना, एक तरह से वर्तमान में हम जिसको कहते हैं हीरोइन, क्या कहते हैं? हीरोइन। तो जो हीरोइन का चित्रण है या नायिका का जो चित्रण किया गया था, चित्र बनाया गया था, वो विप्रलब्धा के रूप में बनाया गया था। देखो विप्रलब्धा क्या होता है ये भी समझिए। जैसे कोई नायिका है, उसके प्रेमी ने उससे वादा किया कि भाई मैं फलाने टाइम पर उस जगह पर तुझसे मिलने आऊँगा। अब वो उसकी बाट जो रह रही है उससे वो मतलब नायक ने बोल दिया कि भाई मैं दस बजे वहाँ पर आऊँगा तो वहाँ पर मिल जाना मुझे। वादा कर लिया और वादा करके क्या कर दिया, तोड़ दिया। अब वो इंतजार कर रही है, किसका इंतजार कर रही है, नायक का इंतजार कर रही है। तो ये होता है विप्रलब्धा, मतलब प्रेमी के द्वारा या नायक के द्वारा नायिका से झूठा वचन देना, मतलब एक तरह से वादा करके वादा तोड़ देना, और फिर वो उसका इंतजार करती रहती है, उसकी बाट जोती रहती है, घर कब आओगे, वो वाली बात है। तो ये कहलाता है विप्रलब्धा, ये इसकी विशेषता है। इसमें नायिका का चित्रण इस प्रकार से किया गया है। कौन सी शैली में? उदयपुर शैली में। आगे हम बात करें साथियों इसकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में, तो उदयपुर शैली में मुख्य रूप से जो रंग प्रयुक्त किया गया है वो लाल रंग है। जिस वृक्ष का मुख्य रूप से उपयोग किया गया है वो कदम का वृक्ष है। पशु है हाथी, आंखें हैं मीन के समान, मीन मतलब मछली के समान, और पक्षी मुख्य रूप से कौन सा है, चकोर है साथियों। ये मुख्य विशेषता किसकी है, आपके जो उदयपुर शैली है उसकी है। देखो मेवाड़ शैली के चित्रकार भी देख लेते हैं। देखो उदयपुर शैली को ही मेवाड़ शैली कहा जाता है, याद रखना भाई। हमने ऊपर देखा था मेवाड़ स्कूल, तो ये जो उदयपुर शैली है इसी को मेवाड़ शैली के नाम से जाना जाता है। उदयपुर शैली को मेवाड़ शैली भी कहते हैं भाई। एग्जाम में उदयपुर शैली भी आ सकता है और मेवाड़ शैली भी आ सकता है। तो उदयपुर शैली के चित्रकार कह दो या मेवाड़ शैली के चित्रकार कह दो, बात एक ही है। अब आप कहोगे कि सर ये तो उदयपुर शैली तो मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत आती है, तो भाई मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत जो उदयपुर शैली आती है, इस उदयपुर शैली को मेवाड़ शैली भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो इसके प्रमुख चित्रकारों को देख लेते हैं। देखो साहिबुद्दीन इसका प्रमुख चित्रकार है, जिसके चित्र है रागमाला, गीत गोविंद, रसिक प्रिया और भागवत पुराण। ये इसके प्रमुख चित्र है किसके, साहिबुद्दीन के। भीकमचंद रसिकाष्टक नामक इसका चित्रित ग्रंथ है। कमलचंद, हीरानंद, मनोहर, कृपाराम, उमरा, जीवा, भेरूराम, ये सभी किसके नाम है साथियों? तो ये जो उदयपुर शैली या मेवाड़ शैली है ये इसके प्रमुख चित्रकारों के नाम है। प्रश्न पूछ लिया कि भीकमचंद का संबंध किस शैली से है, तो आपका आंसर रहेगा मेवाड़ शैली या उदयपुर शैली से। हीरानंद का संबंध किससे है, मनोहर का संबंध किससे है, उमरा, कृपाराम, कमलचंद, भेरूराम, जीवा, साहिबुद्दीन, इन सभी का संबंध साथियों किससे है, मेवाड़ शैली से है। ये सभी मेवाड़ शैली के चित्रकार है, या आप यूं भी कह सकते हो कि ये सभी किसके चित्रकार है, उदयपुर शैली के चित्रकार है। ठीक है, यहाँ तक सभी के। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत हमने एक तो मेवाड़ शैली या उदयपुर शैली देखी, दूसरी इसकी जो शैली आती है वो आती है चावंड शैली। कौन सी शैली आती है? चावंड शैली। महाराणा प्रताप के चावंड को राजधानी बनाने के बाद वहां विकसित चित्रकला शैली चावंड शैली कही जाती है भाई।
जो आप सभी ने महाराणा प्रताप का नाम अच्छी तरह से सुन रखा होगा, हल्दी घाटी का युद्ध किया था इन्होंने साथियों, जो अकबर की सेना थी उसके विरुद्ध में। तो देखो ये वही महाराणा प्रताप है जिन्होंने चावंड को अपनी राजधानी बनाया था और इन्होंने यहाँ पर जो राजधानी बनाई चावंड को, इसके बाद में वहाँ जो चित्रकला जो शैली जो विकसित हुई है उसी चित्रकला शैली को क्या कहा जाता है? चावंड शैली कहा जाता है। साथियों चावंड शैली के जो प्रमुख चितेरा है वो कौन है? नसीरुद्दीन। कौन है भाई? चावंड शैली के प्रमुख चितेरा जो है, चितेरा मतलब चित्रकार, तो वो कौन है? नसीरुद्दीन है। 1605 ईस्वी में इन्होंने प्रसिद्ध रागमाला चित्र बनाया था। रागमाला चित्र किसकी रचना है? नसीरुद्दीन की। कब बनाया था इन्होंने ये चित्र? 1605 ईस्वी में। महाराणा प्रताप व महाराणा अमर सिंह प्रथम इसके पोषक राजा थे। किसके? चावंड शैली की अगर हम बात करें, एक तो महाराणा प्रताप का नाम आता है इसमें और एक महाराणा अमर सिंह प्रथम का इसमें नाम आता है साथियों। तो ये जो दोनों राजा थे इसके पोषक राजा माने जाते हैं। पोषक मतलब इन्होंने चावंड शैली को बढ़ावा दिया है, ठीक है ना, इन्होंने चावंड शैली को बढ़ावा दिया था, इसी वजह से महाराणा प्रताप और महाराणा अमर सिंह को चावंड शैली के प्रथम जो पोषक है राजा हैं उनमें शामिल किया जाता है। चावंड शैली में दो तीन चीजें याद रखनी है। क्या क्या याद रखोगे कि चावंड शैली कौन से स्कूल के अंतर्गत आती है? तो आंसर रहेगा चावंड शैली आपके मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत आती है। पहला प्रश्न तो ये बन जाता है। दूसरा प्रश्न बना, चावंड शैली का प्रमुख चितेरा कौन है? नसीरुद्दीन। क्यों है? क्योंकि इसने 1605 ईस्वी में प्रसिद्ध रागमाला चित्र बनाया था। इसके पोषक राजा कौन कौन? महाराणा प्रताप और महाराणा अमर सिंह प्रथम। चावंड शैली कब प्रकाश में आई? जब महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी बनाया, तो इसके बाद में वहां पर जो चित्रकला की गई वो ही क्या कहलाई? चावंड शैली कहलाई। चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे नंबर पे नाथद्वारा शैली के बारे में। भाई राजस्थान में नाथद्वारा कहाँ पर पड़ता है? राजसमंद जिले में पड़ता है। तो ये जो राजसमंद में नाथद्वारा पड़ता है, इसका प्रारंभ, नाथद्वारा शैली का प्रारंभ 1671 से माना जाता है। कब से माना जाता है नाथद्वारा शैली का प्रारंभ? 1671 से नाथद्वारा शैली का प्रारंभ माना जाता है, जिस पर किसका प्रभाव दिखाई देता है? ब्रिज और उदयपुर शैली का प्रभाव नाथद्वारा शैली पर दिखाई देता है। साथियों नाथद्वारा शैली कौन से स्कूल के अंतर्गत सम्मिलित की जाएगी? तो भाई नाथद्वारा शैली आपके मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत सम्मिलित की जाएगी। अभी हमने ऊपर चावंड शैली देखी, वो भी आपके मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत। ऊपर हमने उदयपुर शैली देखी, वो भी मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत सम्मिलित किया की जा रही थी। और ये नाथद्वारा शैली भी किसमें सम्मिलित की जा रही है? मेवाड़ स्कूल में ही सम्मिलित की जा रही है। कहाँ पर है ये? राजसमंद में। प्रारंभ कब हुआ? 1671 से। किसका प्रभाव दिखाई देता है? तो ब्रज और उदयपुर शैली का नाथद्वारा शैली पर प्रभाव दिखाई देता है। साथियों नाथद्वारा शैली के प्रारंभ की बात करें और स्वर्णकाल की बात करें तो इसका जो प्रारंभ है महाराणा राज सिंह के समय हुआ और इसका स्वर्णकाल भी महाराणा राज सिंह के समय को ही माना जाता है। इसकी जो विशेषता है नाथद्वारा शैली की, तो भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन चित्रों के माध्यम से नाथद्वारा शैली में किया गया है। पिछवाई चित्रकला और सांझी चित्रण भी इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है। पिछवाई चित्रकला इसमें की गई है, सांझी चित्रण, सांझी मतलब एक तरह से पार्वती जी का प्रतीक आप जिसको मानते हो, ये इसकी प्रमुख विशेषता है किसकी? नाथ द्वारा शैली की। तो नाथ द्वारा शैली में क्या क्या चीजें याद रखनी है? पहली बात तो याद रखना है कि भाई नाथ द्वारा शैली कौन से स्कूल के अंतर्गत आती है? मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत। कब प्रारंभ हुई? सोलह सौ इकहत्तर में। कहाँ? राजसमंद में। किसका प्रभाव दिखाई देता है? ब्रज और उदयपुर शैली का। प्रारंभ किसके समय? महाराणा राज सिंह के समय। स्वर्णकाल किसके समय माना जाता है? महाराणा राज सिंह के समय। प्रमुख विशेषता क्या क्या है? भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया गया है, पिछवाई चित्रकला की गई है और सांझी चित्रण भी इस शैली में किया गया है। चलिए आगे हम बात करेंगे प्रमुख चित्रकारों के बारे में। तो देखो नाथ द्वारा जो शैली है इसके प्रमुख चित्रकार है बीजी शर्मा, नरोत्तम नारायण शर्मा, चतुर्भुज घासीराम, उदयराम, चिरंजीवी लाल और कमला व इलायची। कमला और इलायची इस शैली की प्रमुख महिला चितेरी है भाई। नाथ द्वारा शैली की प्रमुख महिला चितेरे कौन कौन है? एक तो कमला है और एक इलायची है। जबकि इसके प्रमुख पुरुष जो चितेरा है वो कौन कौन से हैं? बीजी शर्मा, नरोत्तम नारायण शर्मा, चतुर्भुज घासीराम, उदयराम और चिरंजीवी लाल, ठीक है ना, चिरंजीव लाल सॉरी। तो ये स, इन सभी का संबंध कौन सी शैली से है? आपका आंसर रहेगा नाथ द्वारा शैली से। देखो नाथ द्वारा का प्राचीन नाम था सिंगाड़ और नाथ द्वारा जो शैली है इस पर वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव भी प्रभाव भी हमें दिखाई देता है। कौन से संप्रदाय का? वल्लभ संप्रदाय का। तो नाथ द्वारा शैली में तो दो चार चीजें महत्वपूर्ण हैं। कौन कौन सी? कि भाई ये मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत आती है, सोलह सौ इकहत्तर से आरंभ, राजसमंद में है, ब्रज और उदयपुर शैली का इस इस पर प्रभाव दिखाई देता है। प्रारंभ हुए स्वर्णकाल महाराणा राज सिंह के समय। विशेषता कौन कौन सी पड़ी? भगवान श्री कृष्ण की लीलाएं, पिछवाई चित्रकला और सांझी चित्रण। इसके अलावा इसके प्रमुख चित्रकार कौन कौन से हैं? बीजी शर्मा, नरोत्तम नारायण शर्मा, चतुर्भुज घासीराम, उदयराम, चिरंजीव लाल और कमला व इलायची। इसका प्राचीन नाम क्या है नाथद्वारा शैली का? तो सिंगाड़ है। नाथद्वारा शैली साथियों वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव इस पर दिखाई देता है। जो मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत अगली शैली देखेंगे वो है भाई आपके देवगढ़ शैली। देवगढ़ शैली कौन से स्कूल के अंतर्गत हमने पढ़ी है साथियों? मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत। ऊपर ही मैंने आपको बता दिया था कि भाई देवगढ़ शैली को किसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है? मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत इसको सम्मिलित किया जाता है। देखो सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय, देवगढ़ शैली को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय डॉक्टर श्रीधर अंजारे को जाता है भाई। इन्होंने ही सबसे पहले देवगढ़ शैली को प्रकाश में लाए थे। मारवाड़ की सीमा से लदे लदे क्या लगे देवगढ़ ठिकाना में द्वारकाधीश चुंडावत ने साथियों इसका आरंभ किया था। ढूंढाड़ प्लस मेवाड़ प्लस मारवाड़ की मिश्रित शैली इसको माना जाता है और इसके जो प्रमुख चित्रकार है वो है चोखा, केवला, बैजनाथ और बक्ता। ये सभी किस शैली से संबंधित है? चोखा, केवला, बैजनाथ और बक्ता, इसका संबंध देवगढ़ शैली से है।
देवगढ़ शैली में किस किसकी मिश्रित शैली मानी जाती है इसको? तो ढूंढाड़, मेवाड़ और मारवाड़ की मिश्रित शैली इसको माना जाता है। सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय किसको दिया जाता है? डॉक्टर श्रीधर अंजारे को देवगढ़ शैली को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है। मारवाड़ की सीमा से लगे देवगढ़ ठिकाना में द्वारकाधीश चुंडावत ने साथियों इसका आरंभ किया था, ठीक है ना। और प्रकाश में लाने का श्रेय किसको दिया जाता है? श्रीधर अंजारे को। तो भाई अभी हमने चार स्कूल में से एक स्कूल कंप्लीट किया है। कौन सा स्कूल कंप्लीट किया है? आपके जो मेवाड़ स्कूल है इसकी चारों शैलियों को हमने पढ़ लिया है। जैसे हमने उदयपुर शैली के बारे में पढ़ लिया है, हमने चावंड शैली के बारे में पढ़ लिया है, हमने साथियों चावंड शैली के बाद में नाथ द्वारा शैली के बारे में पढ़ लिया है और हमने देवगढ़ शैली के बारे में भी पढ़ लिया है। ये सारी ही शैल, जो शैलियाँ हैं ये मेवाड़ स्कूल के अंतर्गत आती है। अब मेवाड़ के बाद में मारवाड़, ढूंढाड़ और हाड़ौती स्कूल और बच रहा है। तो देखो जो दूसरा स्कूल आपके आता है ढूंढाड़ स्कूल, और तीसरा जो आता है आपके ढूंढाड़ और मारवाड़, इन दोनों को एक साथ पढ़ लेंगे। मैटर थोड़ा बड़ा है तो इसको क्लास नंबर जो थर्टी सिक्स आपके रहेगी उसमें कंप्लीट करा दिया जाएगा और आपके चित्रकला वाला चित्रकला वाला जो पार्ट है ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चौथे नंबर पे जो स्कूल था साथियों, कौन सा स्कूल था? हाड़ौती स्कूल। हाड़ौती स्कूल के अंतर्गत दो शैलियों को सम्मिलित किया जाता है, एक तो बूंदी शैली को सम्मिलित किया जाता है और एक कोटा शैली को सम्मिलित किया जाता है। पहले हम बूंदी शैली को देखेंगे कि भाई हाड़ौती स्कूल के अंतर्गत कितनी शैलियाँ आती है। याद रखना है हाड़ौती स्कूल के अंतर्गत दो शैलियाँ, कौन कौन सी? एक तो आपके बूंदी शैली आती है और एक आपके कोटा शैली आती है। दोनों ही शैलियों को हाड़ौती स्कूल के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है साथियों। अभी आपके मारवाड़ और ढूंढाड़ स्कूल जो है इसके अंतर्गत जो जो शैलियाँ आएगी वो कल जो वीडियो आएगा क्लास नंबर थर्टी सिक्स वाला उसमें कंप्लीट करवा दिया जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए हाड़ौती स्कूल के बारे में देख लेते हैं। देखो हाड़ौती स्कूल में हम बूंदी शैली को हम पहले पढ़ेंगे साथियों, और इसका जो पेपर है इसका पेपर आपको आ, कल मिल जाएगा, ठीक है ना। Study with PN Lodha application पर जो भी चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ रहे हो उसके एक दिन बाद वहाँ पर टेस्ट अपलोड कर दिए जा रहे हैं कला संस्कृति के साथियों। और भूगोल के तो लगभग कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन भूगोल के उसी एक सौ उनचास रुपये की टेस्ट सीरीज में जो आपको नोट्स पढ़ा रखे हैं ना, उनसे वापस टेस्ट सीरीज शुरू की जाएगी भूगोल की, और अन्य सब्जेक्ट की भी टेस्ट सीरीज शुरू की जाएगी आपके। बिल्कुल बूंदी शैली को देखेंगे तो देखो प्रारंभ जो इसका माना जाता है कि भाई बूंदी शैली को प्रारंभ करने का श्रेय किसको दिया जाता है? सुरजनहाड़ा के समय इसको प्रारंभ करने का श्रेय दिया जाता है कि सुरजनहाड़ा का जो काल था, मतलब सुरजनहाड़ा जब बूंदी के शासक थे तो तभी बूंदी शैली का आरंभ हुआ था। जबकि इसका स्वर्णकाल साथियों राव उम्मेद सिंह का जो समय था, राव उम्मेद सिंह जिस समय बूंदी के शासक थे तो उस समय को बूंदी शैली का स्वर्णकाल माना जाता है। इन्होंने किसने, राव उम्मेद सिंह ने तारागढ़ दुर्ग बूंदी में चित्रशाला का निर्माण करवाया जिसमें भित्ति चित्र स्थित है। एक चित्रशाला का निर्माण करवाया किसने, राव उम्मेद सिंह ने।
तारागढ़ दुर्ग में ही साथियों, जिसमें भित्ति चित्र, भित्ति मतलब दीवारों पर चित्र बने हुए हैं, तो इसी वजह से स्वर्णकाल इनके समय को कहा जाता है। किनके समय को? राव उम्मेद सिंह के समय को। इसे भित्ति चित्रों का स्वर्ग भी कहते हैं। ये जो राव उम्मेद सिंह के समय तारागढ़ दुर्ग बूंदी में जो इन्होंने चित्रशाला का निर्माण करवाया था, इस चित्रशाला को क्या कहा जाता है? भित्ति चित्रों का स्वर्ग कहा जाता है। तो आंसर आपका देखो, प्रश्न पूछ लिया कि भित्ति चित्रों का स्वर्ग किसे कहते हैं, तो तारागढ़ दुर्ग बूंदी में स्थित चित्रशाला में जो चित्र बनाए हुए हैं उनको ही साथियों भित्ति चित्रों का स्वर्ग कहा जाता है। और इस चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया? राव उम्मेद सिंह ने करवाया। देखो यहाँ के जो प्रसिद्ध है वो भित्ति चित्र, दीवारों पर बने जो चित्र है वही सर्वप्रसिद्ध है, जिन पर किसके चित्र बने हुए हैं? पशु पक्षियों के चित्र बने हुए हैं साथियों। पशु पक्षियों का चित्रण किया गया है। बारिश में नाचते हुए मोरों का चित्रण किया गया है। मोर जो हमारा राष्ट्रीय पक्षी है ना, इसमें बारिश में जब ये नाचता है साथियों तो ऐसे ऐसा चित्रण वहाँ की चित्रशाला की दीवारों पर किया गया है। विशेषताओं की बात करें तो देखो, इसकी विशेषताओं की बात करें इस चित्र जो बूंदी शैली है इसकी, तो यहाँ पर महिलाओं का कद छोटा बनाया गया है, महिलाओं की जो नाक है वो चपटी रखी गई है और मोटे मोटे गाल उनके रखे गए हैं। ये किसकी विशेषताएं हैं? तो भाई ये बूंदी शैली की विशेषताएं हैं। आगे हम बात करेंगे साथियों कोटा शैली की, लेकिन बूंदी शैली में क्या क्या याद रखना है देख लेते हैं। बूंदी शैली में सबसे पहली जो बात है, सुरजनहाड़ा के काल में बूंदी शैली का आरंभ हुआ, जबकि इसका स्वर्णकाल किसके काल किसके समय को माना जाता है? राव उम्मेद सिंह का जो समय है इसमें बूंदी शैली का स्वर्णकाल माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि तारागढ़ में जो सॉरी जो बूंदी में जो तारागढ़ दुर्ग है वहां पर इन्होंने एक चित्रशाला का निर्माण करवाया और उस चित्रशाला में भित्ति चित्र स्थित है, मतलब दीवारों पर चित्र बने हुए हैं और इनको ही भित्ति चित्रों का स्वर्ग भी कहा जाता है। यहाँ के प्रसिद्ध क्या है? भित्ति चित्र प्रसिद्ध है। चित्र अधिकतर पशु पक्षियों का चित्रण हुआ है। बारिश में नाचते हुए मोर यहाँ पर बनाए गए हैं। विशेषताओं की बात करें, जो नॉर्मली जो चित्र बनाए गए हैं उसमें महिला का कद छोटा रखा गया है, चपटी नाक रखी गई है और मोटे मोटे गाल रखे गए हैं। चलिए कोटा शैली के बारे में बात करेंगे। देखो ये जो हमने बूंदी शैली और कोटा शैली जो हम पढ़ रहे हैं, ये कौन से स्कूल के अंतर्गत आ रही है? भाई ये आपके हाड़ौती स्कूल के अंतर्गत आ रही है, ठीक है ना। मेवाड़ स्कूल हमने कंप्लीट कर लिया और हाड़ौती स्कूल भी आज हम कंप्लीट कर लेंगे। मारवाड़ स्कूल और ढूंढाड़ स्कूल आपके बचेगा, मारवाड़ और ढूंढाड़ स्कूल, इन दोनों स्कूलों को हम साथियों कल वाला जो वीडियो रहेगा उसमें कंप्लीट कर लेंगे। तो देखो कोटा शैली की बात करेंगे, इसकी शुरुआत महारावल उम्मेद सिंह के काल में मानी जाती है। कब? कोटा शैली की जो शुरुआत है इसकी, इसका जो आरंभ हुआ था कब हुआ था? महारावल उम्मेद सिंह के समय में। इसे शिकार शैली भी कहते हैं भाई, याद रखना है आपको। भाई शिकार शैली क्यों कहेंगे इसको? क्योंकि इसमें जो चित्र बनाए गए हैं वो जैसे कोई शिकार करने जाते थे ना पुराने जो राजा महाराजा थे, तो साथियों ये शिकार करने जो जाते थे तो वो ही चित्र इस शैली में बनाए गए हैं, इसी वजह से कोटा शैली को क्या कहा जाता है? शिकार शैली भी कहा जाता था।
कहा जाता था, क्या कहा जाता है। प्रमुख चित्र की बात करें तो इस कोटा शैली में प्रमुख चित्र आखेट या शिकार स्थल इसके प्रमुख चित्र है कि राजा महाराजा जो जानवर है साथियों, पशु पक्षी है, इनका शिकार करते हुए इस शैली में दिखाए गए हैं। इसके जो चित्रकार है वो है डालू और लच्छीराम, और जबकि इसकी विशेषता है शिकार करती हुई रानियों के चित्र भी यहाँ पर मिले हुए हैं। मतलब राजा ही शिकार नहीं करते थे, बल्कि कोटा शैली में जो रानियां थी वहाँ की, वो भी शिकार करती थी, वो भी कोटा शैली में बताया गया है। ठीक है ना, यहाँ तक सभी के कंप्लीट है। तो देखो कोटा शैली में क्या क्या चीज़ें याद रखनी है कि शुरुआत हुई थी महारावल उम्मेद सिंह के काल में। इसे शिकार शैली कहते हैं। शिकार शैली क्यों कहते हैं बता दिया, क्योंकि इसमें जो चित्र बनाए गए हैं वो शिकार करते हुए जो राजा महाराजा शिकार करते हैं उससे संबंधित चित्र बनाए गए हैं। इसके प्रमुख चित्र आखेट या शिकार स्थल के हैं। चित्रकार प्रसिद्ध इसके डालू और लच्छी लच्छीराम है और इसकी विशेषता है शिकार करती हुई रानियों के चित्र। तो ये जो देखो चित्रकला का जो अपने पार्ट वन पढ़ा, इसमें दो स्कूल हमने कंप्लीट पढ़ लिए, एक तो मेवाड़ स्कूल कंप्लीट पढ़ लिया और एक हाड़ौती स्कूल कंप्लीट पढ़ लिया। क्लास नंबर 36 में ये आपके टॉपिक क्लियर हो जाएगा साथियों। इसके बाद में ये दो तीन टॉपिक और आपके बचेंगे जो आने वाले कुछ दिनों में आपको कंप्लीट करवा दिए जाएंगे। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।